हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल वंडर रूमनिया तो चलिए आज हम बनाना शुरू करते हैं बैंगन का भरता वो भी बिल्कुल नहे तरीके से लिए हमने यहाँ पे एक बैंगन ले लिया है उसके ऊपर अब हमें अच्छे से तेल लगा देना है अब हमें बैंगन को अच्छी तरीके से चारो तरफ घुमा घुमा के भून ले रहा है जब तक हमारा बैंगन भून रहा है तब तक हम और चीजों की तैयारी कर लेंगे यहाँ पे मैंने एक प्याज काट लिया है और दो हरी मिच थोड़ा सा लैसुन और थोड़ा सा अद्राय और हरी धनिया और मैंने यहाँ पे एक टबाटर भी काट लिया है हम बैंगन को चारो तरफ अच्छे से गुमा घुमा कर पका लेंगे हमारा बैंगन पक चुका है अब हम उसके चिलके निकाल लेंगे अब हमें कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे तेल हमारा जैसे गरम हो जाएगा उसमें डालेंगे जीरा और एक चुटकी हींग अब हम उसमें डालेंगे अद्रक और लैसन और उन्हें अच्छे से पका लेंगे अद्रक लेशन हमारे अच्छे से पक गए हैं अब हम उसमें डाल रेंगे हरी मिर्च मिर्च को थोड़ा सा पकने के बार अब हम उसमें डाल रेंगे प्याज और प्याज को भी बूर लेंगे सारी चीजों को हमें अच्छे से मिला कर पका लेना है अब हम उसमें डाल देंगे टमाटर टमाटर को भी अच्छे से मिला लेंगे जल्दी से पक जाए उसके लिए अब हम उसमें डाल लेंगे थोड़ा सा नमक जब टमाटर अच्छे से पक जाए तब हमें उसमें बैंगन डाल देंगे बैंगन को अच्छे से मिला लेंगे अब हम उसमें डालेंगे हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च और धनिया थोड़ा सा गरम मसाला अब हमें सबको अच्छे से मिला लेना है और थोड़ी देर पका लेंगे अच्छे से पकने के बाद अब हम उसमें डाल देंगे आमचूर पाउंडर और फिर उन्हें अच्छे से मिला लेंगे अच्छे से मिलाने के बाद अब हम उसमें डाल देंगे हरी धनिया तो हमारा मैंगन का भरता तयार है आप अगर इस प्रोसेस को फॉलो करके बनाएंगे तो आपका भरता बहुत ही टेस्टी बनेगा अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज डोंट फगेट टो लाइक और सब्सक्राइब तो माइ यूट्यूब चैनल वंडर वु मरिया थैंक यू